टेलीकॉम इंडस्ट्री में धूम मचाने के बाद रिलायंस जियो रिलायंस जियो अब एक और धमाका करने की तैयारी में है। यह धमाका जियो की तरफ से इंटरनेट की दुनिया में किए जाने की तैयारी चल रही है। अब जियो अपने लो कॉस्ट ब्रॉडबैंड नेटवर्क Jio fiber Jio fiber को लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है। माना जा रहा है कि जियो की नई सर्विस से देश के करोड़ों लोगों को फायदा मिलेगा। इस सर्विस के लॉन्च होने से ब्रॉडबैंड सेक्टर की कंपनियों को कड़ी टक्कर मिल सकती है। मीडिया रिपोर्टर्स के अनुसार रिलायंस जियो फाइबर रिलायंस जियो फाइबर की तरफ से बेहद सस्ती दर पर एक Gbps की हाई स्पीड ब्रॉडबैंड सेवा की पेशकश की जाएगी। एक टेक वेबसाइट पर प्रकाशित खबर की माने तो जियो फाइबर मार्च के अंत में लॉन्च हो सकती है। हालांकि इस बारे में अभी कंपनी की तरफ से कोई आधिकारिक बयान नहीं दिया गया है। जियो ने मचाया था तहलका। रिलायंस जियो अपनी खास प्राइसिंग मॉडल के लिए जाना जाता है। सितंबर 2016 सितंबर में रिलायंस जियो ने टेलीकॉम सर्विस शुरू की थी। जियो ने लॉन्चिंग के साथ टेलीकॉम इंडस्ट्री में तहलका मचा दिया था। लॉन्चिंग के बाद से ही कंपनी की तरफ से दी सस्ती दर पर दिया जाने वाले डेटा और वॉइस कॉल से इंडस्ट्री में प्राइस वार चल रहा है। कम कीमत में हाई स्पीड इंटरनेट एक वेबसाइट में प्रकाशित रिपोर्ट की माने तो यह सर्विस फिलहाल सूरत, मुंबई, अहमदाबाद, वडोदरा, दिल्ली एनसीआर, हैदराबाद और जामनगर जैसे दस बड़े शहरों में मिलेगी। इस सर्विस के रिस्पांस को देखते हुए धीरे धीरे इसका विस्तार किया जाएगा। साल के अंत तक कंपनी जियो फाइबर की सर्विस को 30 शहरों में शुरू कर सकती है। यह हो सकता है प्रमोशनल ऑफर। जियो की ऑफिशियल वेबसाइट पर लीक हुई जानकारियों की माने तो जियो हर महीने 100 Mbps स्पीड वाला 100 GB डेटा तीन महीने तक दे सकता है। यह कंपनी का प्रमोशनल ऑफर होगा। इसके अलावा जियो के राउटर के लिए चार हजार रुपये तक ग्राहक से लिया जा सकता है और यह रकम रिफंडेबल होगी। 100 GB डेटा की लिमिट पूरी होने के बाद यह स्पीड एक Mbps तक हो सकती है। एक अन्य रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि जियो पाँच सौ रुपये में तीन महीने तक 100 GB डेटा की कम्प्लीमेंट्री सर्विस दे सकती है। आपको बता दें कि जियो अपनी DTH सर्विस लाने की तैयारी में भी है।
तो दोस्तों, यूट्यूब ट्रेंडिंग को सब्सक्राइब करें और बेल की घंटी बजाएं आने वाले वीडियो को देखने के लिए। तो आइए चलिए देखते हैं आज का वीडियो।